अष्टमी और नवमी के पावन अवसर पर इंदौर में नैनोद माता मंदिर में विशेष पूजन किया गया। इंदौर के प्राचीन मंदिरों में नैनोद माता मंदिर का भी धार्मिक महत्व है। भक्त यहाँ दूर दूर से दर्शन के लिए आते हैं। देखिए इस रिपोर्ट में। नवरात्रि के आखिरी दिनों में माता की भक्ति चरम पर है। अष्टमी और नवमी के अवसर पर इंदौर की नैनोद माता मंदिर में विशेष श्रृंगार किया गया। इस मौके पर मंदिर में विशेष पूजन अर्चन के साथ अष्टमी और नवमी की पूजा की गई। मंदिर के पुजारी रितेश मकवाना ने बताया कि भक्तों के कल्याण के लिए मंदिर की स्थापना की गई है। यहां पहुंचने वाले प्रत्येक भक्तों को माता अपना चमत्कार दिखाती है।
यहाँ पे अष्टमी का जो पर्व है वो हमारे बड़े मैया जी ने मेहता जी के आने के बाद में उनके उनके साथ उन्होंने स्टार्ट किया कि भक्तों के कल्याण के लिए, उनके कल्याण के लिए उन्होंने चालू किया और आज से सत्रह साल अस्सी साल पहले उन्होंने चालू किया था मैया जी का। तो इससे क्या है कि लोगों को कल्याण हो, लोगों को जल्दी उसका लाभ मिल जाए, इस कारण उन्होंने और सभी भक्तों को उसका पुण्य मिले। हवन का जो पुण्य है, अष्टमी का जो पर्व का सात दिन का जो हो, होता नौ दिन का जो पुण्य है वो भक्तों को उसको मिले, इसके नाम उन्होंने पर्व इसका अष्टमी के दिन हवन होता है तो दुर्गा सप्तशती के जो पाठ का पूरा पाठ का श्लोक है आहुति के साथ ही पूर्ण होता है। उसमें पूर्णाहुति के बाद में जित विकलांग लोगों को वापस चलना, नेत्रहीन को नेत्र, जिसको बच्चा नहीं हो बच्चा भी वहीं से मैया जी आशीर्वाद दे करके, हाँ, और सब मैया जी का ऐसा आशीर्वाद है कि यहाँ तंत्र मंत्र का काम नहीं होता है। बस यहाँ मैया जी का आरती होती है और यहाँ कोई पंडित भी सब हम परिवार के लोग ही, मतलब हम क्षत्रिय समाज के हैं, तो पर हम मैया जी भी क्षत्रिय समाज के, तो हमने पंडित नहीं रखते, हम हमारा घर से पूजा करते हैं, उसका लाभ हम सभी भक्तों को मिलता है। हम अकेले के लिए नहीं है, ये सभी भक्तों कल्याण के लिए ही मंदिर मैया जी ने बनाया था। स्थापना तो 1975 में मैया जी ने स्थापना माता माता प्रकट होते हैं पर उस टाइम से क्या है कि किसी लोगों को इतना नहीं था, सिर्फ आसपास गांव वाले ही इस महत्व को जानते थे।
संमत है संमत पिचहत्तर है।
फिर धीरे धीरे चमत्कार बढ़ने लगे तो लोगों का में प्रसार प्रसार हो गया। मैया जी ने कभी भी अपने मंदिर का प्रचार प्रसार नहीं किया, पर ये लोगों को द्वारा ही मंदिर का प्रचार प्रसार हो गया। और यहाँ जितने भक्त आते हैं उन्हें सभी के अपने खुद के ही चमत्कार हैं, मतलब लाखों आए हैं तो लाखों चमत्कार होंगे मैया जी के। अपने जिसके मुंह से सुनो उसको वो अपना चमत्कार बताएगा, माता अलग अलग बताएगा अलग। और माता जी ने भक्तों कल्याण के लिए ही मंदिर की स्थापना की है।
वहीं यहां पहुंचने वाले भक्तों ने बताया कि माता के दर्शन से जीवन में सुख शांति का वास होता है। इंदौर ही नहीं, शहर के बाहर से भक्त यहां नियमित दर्शन के लिए पहुंचते हैं।
हम चालीस साल से इधर आ रहे हैं, बॉम्बे से आ रहे हैं। और क्या है ना, पहले बॉम्बे में हमने दर्शन किया था। दर्शन नहीं होता तो, तो हमको दौड़ना पड़ता था। एक हम जो हमारी पड़ोसन था मिस्टर भट्ट, उसने हमको रास्ता दिखाया कि भाई ये ऐसे ऐसे मैया जी है तो आप दर्शन कर लो। तब तभी हमको क्या सर्विस में करते थे, छोटा आदमी थे, है ना। हम देखे जाए तो कुछ नहीं था, जीरो थे। जीरो से मैया जी ने कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया हमको। जो बच्चा भी हुआ तो सवा महीने मीन्स आशीर्वाद दिया, तो मैया के आशीर्वाद से बड़ा बच्चे हुआ तो सवा महीने इधर लेके आए थे। तभी गाड़ी नहीं था, खंडवा से आते थे, खंडवा से बाद में इंदौर बस से आते थे। है ना, परिवार सब सुखी है अभी, सुख शांति सब है, कोई दिक्कत नहीं है उनके आशीर्वाद से। और जो मांगो वो सब मिल जाते हैं। अभी भी बोले शांत हुआ है, मगर काम बहुत जोरों से होता है। वो जो पहले हस्ती में रहता था उससे डबल काम फास्ट होता है।
ये नैनोद माता जी का मंदिर बहुत प्राचीन है, करीब पैंसठ से सत्तर वर्ष पुराना इसका इतिहास है। यहाँ जो मैया जी थे उनके चमत्कार यहाँ अपने प्रदेश देश में नहीं विदेशों तक फैला हुआ है। यहाँ हांगकांग, मनीला, कई देशों से लोग यहाँ पर आते थे और चमत्कार होते थे बहुत सारे। यहाँ पर आशीर्वाद मिलता था मैया जी का सबको। हमारे नैनोद के ऊपर तो विशेष आशीर्वाद है हमारी माता जी का। यहाँ पर सभी लोग संपन्न हैं, सब सुखी हैं, बढ़िया कार्य काम चलता है सबका। जो भी मन में मनोकामना लेकर आता है सबकी पूर्ण होती है यहाँ पर। बहुत ही सिद्ध मंदिर है यहाँ पर, बहुत प्राचीन मंदिर है।
मैं बचपन से ही आती हूँ, मेरे नाना जी के समय से आते हैं हम लोग। और मीन्स जो भी मन में इच्छा हो तो पूरी हो जाती है, माता रानी की कृपा से सब पूरा हो जाता है।
और सच्चे मन से आओ तो अवश्य ही पूरा होगा। हम बॉम्बे से आते हैं। माता का वो बुलावा आता है तो पहुंच ही जाते हैं, कैसे भी आ जाते हैं। ट्रेन में भी कैसे भी मीन्स टिकट हो ही जाता है कंफर्म, जो भी है हो जाता है। मैं तो मुझे मेरा उम्र की जितना हो गया है तभी तो पूरा कच्चा रास्ता था, अभी काफ़ी अच्छा डेवलप हो गया है, बहुत हो गया है। और तब से मीन्स सब आ रहे हैं, मम्मी भी आते थे, मामा जी आते थे, सभी आते थे। हाँ, मैं सच्चे मन से मांगो तो सब हो जाता है पूरा।
इसी तरह महाअष्टमी और नवमी का पूजन शहर के सभी मंदिरों में संपन्न हुआ। तिथि की घटबढ़ के कारण अष्टमी और नवमी एक ही दिन मनाई गई। Bureau report, MP news, Indore.